assalamualaikum hello everyone, namaskar। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हो आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए फटाफट से पूछ लेते हैं कि किसको किसको, वैसे भी सभी को पसंद है गाजर कोई सा भी halwa, ठीक है। तो आज मैं थोड़ा सा ट्राई करूँगी और जल्दी से झटपट से बनाना बताऊँगी। तो चलिए बनाते हैं। कट कर लिया मैंने, अच्छा मैंने घिसाई इसके नहीं, ग्रेट नहीं किया, ठीक है। तो बस अब हम अब हमें क्या करना है, ऐसे छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं, और नहीं तो थोड़ा बड़े ही कर सकते हैं आप। फिर ऐसे ग्राइंडर जार में हमें इसको ग्राइंड कर लेना है। तो बस बन गए हलवे ना, बहुत ही मज़े के, बहुत ही जल्दी बनते हैं। कोई भी मतलब ग्राइंड वगैरह कुछ भी, मतलब ग्राइंड नहीं, मतलब घिसने वगैरह नहीं करना पड़ता, ठीक है। तो बस ऐसे ही फटाफट से हम सारी ग्राइंड कर लेंगे और बस बनाने की बारी आती है, टाइम आता है, थोड़ा सा ऑयल घी ले लेते हैं और जैसे मेल्ट हो जाएगा तो हम रख देंगे इसको पकने के लिए। तो थोड़ा सा ये भाप से थोड़ा गल जाएगा, वैसे भी एकदम पिसा हुआ तो है ही है। बस पाँच मिनट हमें रखना है और देखना है। तो चलिए हो चुके हैं पाँच मिनट। तो अब इसको हम, इसकी बारी क्या आती है, इसमें हमें दूध मिल्क ऐड करना है, ठीक है, ताकि अच्छे से पक सके। तो हमें क्या करना है, मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है इसलिए मैं कम दूध <laughs> ऐड करूँगी। ज़्यादा अगर और भी दूध इसमें ऐड कर सकते हैं तो मिलाइए और खूब देर तक पकाइए, लेकिन नहीं, हमें जल्दी से बनाना है। तो यहाँ पर कुछ उसको रख दिए बनने के लिए और कुछ ड्राई फ्रूट्स कट कर लेते हैं और इसमें ताकि अच्छा सा फ्लेवर आए, जो भी आपको पसंद हो। मेरे पास जो जो था मैं वही मिला दे रही हूँ, मिक्स कर दे रही हूँ। तो हाँ भाई, शुगर भी ऐड करना है, तो डर लगता है ना, एक शुगर में किसको डर लगता है, मतलब शुगर में, और दूसरा सॉल्ट में, और तीसरा जो कौन सा होता है, चिली में। तो ये तीनों चीज़ जब मिक्स करते हैं किसी खाने में ना, तो बहुत डर लगता है कोई कभी ज़्यादा ना हो जाए, ज़्यादा ना हो जाए। तो इसीलिए चक्कर में थोड़े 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 डालो, ऐड करो, और ताकि कम ज़्यादा कुछ भी ना हो, जो भी हो। तो हाँ अच्छा, ये पक चुके हैं, चीनी भी मेल्ट हो चुकी है। तो बस अब इलायची पाउडर इसमें ऐड कर देंगे हम, थोड़ा सा फ्लेवर के लिए। बस सिंपल ऐसे ही बनाना है, ऐसे ही खाना है और जल्दी से झटपट से आधे घंटे में तैयार हो जाते हैं। तो अच्छा, इसी में हमको क्या मावे भी, भी मतलब मिक्स करना था, लेकिन नहीं किया हमने, कहा थोड़ा सा सजा वजा देते हैं, अच्छा लगे ना। तो बस चलिए देखते हैं, हम आपको ऐसे ही थोड़ा सजा वजा के दिखा देते हैं इसको। आ, तो इसको चलिए डेको डेकोर नहीं, गार्निशिंग कर लेते हैं, ठीक है। तो ये है हमारे पास इतने से इतनू सा मावा और इतनू सा जो भी है वो halwa. तो इसी में हम क्या करें, ऊपर से रख देंगे ताकि आप सभी को दिखता रहे, हाँ भाई अच्छा सा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, चलिए खाते हैं। और आप भी तब जाएंगे अपने किचन में और दौड़ते हुए बनाएंगे इसको। तो बस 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 क्या करूँ, अच्छा बस इसको मैंने सजा दिया ऐसे, थोड़ा सा मैंने अपने लिए बचा भी लिया है, अभी दिखाऊंगी मैं। और यहाँ पर ऐसे रफली मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब ये हो गया, क्योंकि ज़्यादा परेशान नहीं होना। यहाँ पर देखिए मैं इसको थोड़ा सा बचाया हूँ खाने के लिए। तो कौन कौन ऐसा करता है, कुछ भी रहता है ना जिसको जो पसंद होते हैं वो बचा लेते हैं। हाँ थोड़ा चलो अभी खा लेंगे, अभी खा लेंगे, ठीक है।
तो अब चलिए इसको टेस्ट करते हैं और आप भी टेस्ट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा खाते हैं, उसके बाद अभी मैं डिनर करूँगी तब खाऊँगी जब भी खाने का मन करेगा। तो बस इतना सा मैंने बना लिया। कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। Bye bye.